देश की सुरक्षा को ये औरंगजेब फैन क्लब सुनिश्चित नहीं कर सकती भारतीय जनता पार्टी। औरंगजेब फैन क्लब कौन है? जरा जोर से बोलो, औरंगजेब फैन क्लब कौन है? ठीक है, अघाड़ी वाले हैं। और उसका नेता कौन है? श्रीमान उद्धव ठाकरे औरंगजेब फैन क्लब के नेता बने। अपने आप को, अपने आप को बाला साहब का वारिस कहने वाले उद्धव जी कसाब को बिरयानी खरा-, खिलाने वाले लोगों के साथ बैठे हैं। उद्धव जी याकूब को छोड़ने की गुहार लगाने वाले के साथ आप बैठे हो। जाकिर नाइक को मैसेंजर ऑफ पीस बनाने वालों की गोदी में उद्धव जी आप बैठे हो। अभी अभी मोदी जी आए थे 13 जुलाई को, 30,000 करोड़ की नई परियोजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन NarendraModi जी को। भाइयों बहनों, ये हमेशा बाबा साहेब का नाम देते हैं। मैं अभ्यास के आधार पर कह सकता हूं, बाम-, बाबा साहेब आंबेडकर की अवगणना और अपमान जितना कांग्रेस ने किया है, इतना अंग्रेजों ने भी नहीं किया था। ये बात हमने घर घर जाकर बतानी है। और बाबा साहब से जुड़े हुए 5 तीर्थ बनाने का काम किया तो भारतीय जनता पार्टी ने किया, और किसी ने नहीं। बाबा साहब को भारत रत्न कांग्रेस पार्टी थी तब नहीं मिला। संविधान दिवस मोदी जी ने बनाया। महाराष्ट्र, गुजरात में थे तब संविधान की 26 जनवरी को यात्रा निकाली थी और बाबा साहब के याद में भव्य स्मारक दिल्ली में भी बनाने का काम किया। और भाइयों बहनों, मैं आज आपको फिर से एक बार कहूं, भारतीय जनता पार्टी की NarendraModi सरकार ने देश की सुरक्षा को सुनिश्चित किया है। देश भर में दशकों से जड़ बैठ-, लगाकर बैठे हुए नक्सलवाद को समाप्ति के कगार पर लाकर खड़ दिया। आज मैं आपको कहकर जाता हूं, आप महाराष्ट्र की जनता को बता सकते हैं, 2 साल के अंदर ये देश नक्सलवाद से मुक्त हो जाएगा, इसमें किसी को शंका रखने की जरूरत नहीं। और भाइयों और बहनों, NarendraModi जी ने तुष्टिकरण की जगह सबको न्याय का सूत्र अपनाते हुए देश की सुरक्षा को सुनिश्चित किया है। आतंकवाद को जड़ से उखाड़ने के लिए कई सारे फैसले लिए और मैं इसका साक्षी हूं। मैं आपको आपके जैसे कार्यकर्ता के नाते बताता हूं, देश की सुरक्षा को ये औरंगजेब फैन क्लब सुनिश्चित नहीं कर सकती भारतीय जनता पार्टी।
औरंगजेब फैन क्लब कौन है? जरा जोर से बोलो, औरंगजेब फैन क्लब कौन है? ठीक है, अघाड़ी वाले हैं। और उसका नेता कौन है? श्रीमान उद्धव ठाकरे औरंगजेब फैन क्लब के नेता बने। अपने आप को, अपने आप को बाला साहब का वारिस कहने वाले उद्धव जी कसाब को बिरयानी खरा-, खिलाने वाले लोगों के साथ बैठे हैं। उद्धव जी याकूब को छोड़ने की गुहार लगाने वाले के साथ आप बैठे हो। जाकिर नाइक को मैसेंजर ऑफ पीस बनाने वालों की गोदी में उद्धव जी आप बैठे हो। पीएफआई को सपोर्ट करने वालों की गोदी में उद्धव ठाकरे आप बैठे हो। और संभाजी नगर का विरोध करने वाले की गोदी में उद्धव ठाकरे आप बैठे हो। आपको शर्म आनी चाहिए। मुझे बताओ भाइयों बहनों, ये औरंगजेब फैन क्लब महाराष्ट्र और देश को सुरक्षित कर सकती है क्या? जोर से बोलो, कर सकती है क्या? देश को सुरक्षा केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी दे सकती है। महाराष्ट्र को सुरक्षा केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी दे सकती है। और भाई और बहनों, मैं यहां पर अंत में अपील करने के लिए, मैं छोटा था तब मेरी माताजी मुझे गीता समझाती थी। गीता में उन्होंने कहा कि दोनों ओर सेनाएं लगी थी और श्री कृष्ण ने ये श्लोकों का जखीरा के माध्यम से अर्जुन को विसा-, अर्जुन के विषाद को समाप्त करने का प्रयास किया। बाल सहज कुतूहल से मैंने मेरी माँ को पूछा कि दोनों ओर सेनाएं लगी है, नगाड़े बज रहे हैं, तुतारी बज रही है, दंदूभी बज रहे हैं, हाथी खड़े हैं, घोड़े खड़े हैं, और इसमें इतना बड़ा उपदेश कैसे दिया होगा? तो मेरी माँ ने मुझे बताया था कि पूरी गीता श्री कृष्ण ने नहीं पढ़ी होगी, शायद श्री कृष्ण ने इतना कहा होगा, अर्जुन स्मृति को तेज करो, जीवन भर मैंने जो उपदेश दिया है उसको आत्मसात करो और धनुष बाण चढ़ाओ और कौरवों का संहार करो।